छह को बड़ा पोला और सात सितंबर को मनाए जाने वाले ताना पोले के लिए बाजार पूरी तरह से तैयार है। दो दिनों से बाजार में इस त्योहार को लेकर उत्साह और रौनक दोनों देखी जा रही है। किसान जहां बैलों को सजाने वाली सामग्री खरीद कर रहे हैं, वहीं माता पिता अपने बच्चों के लिए काठ के नंदी की खरीदी करने के लिए पहुंच रहे हैं। लेकिन पिछले बार की तरह ही इस बार भी कोरोना के खतरे को देखते हुए जिलाधिकारी विमला आर ने जिले में पोला मेला नहीं होने का आदेश जारी किया। वैसे ही काठ के नंदी का व्यवसाय करने वाले व्यापारियों में निराशा छा गई। पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी पोले के त्योहार पर पानी फिर गया। तानापोली में शहर में कई स्थानों पर बड़े बड़े कॉम्पिटिशन होते हैं, जिससे बड़ी मात्रा में छोटे से लेकर बड़े काठ की नंदी की खरीदी होती है। सौ रुपए से लेकर एक लाख रुपए के ऊपर के नंदी इस त्योहार में बिकते हैं। इसके साथ ही बैलों को सजाने वाली सामग्री का बड़े पैमाने पर व्यापार होता है। पिछले बार की तुलना में जहां काठ के नंदी 10 से 15 प्रतिशत महंगे हुए हैं, वहीं बैल सजाने वाली सामग्री भी 20 से 30 प्रतिशत बढ़ गई है।
हर साल तो काफ़ी साल से मैं कर रहा, बीस साल से कर रहा ये तो बीस साल में अच्छा रिस्पांस रहा, लेकिन ये दो साल से थोड़ा सा वीक रहा। अभी गिराकी उतनी खास तो नहीं है, पर है थोड़ा। पर जो मार्केट में अपन जो कर रहे हैं, रेट में जो काम कर रहे हैं, वो रेट पूरा मिल नहीं पा रहा। गिराकियों का साथ तो काफ़ी अच्छा रहा है हर साल, लेकिन इस साल दो साल में थोड़ा वीक रहा, क्योंकि क्या है, मार्केट में हर चीज़ की डिमांड और कीमत बढ़ रही है और इधर गिराक थोड़ा कम में देख रहा है, तो एडजस्ट नहीं कर पा रहे हम। कम से कम अच्छे से अच्छे बोले तो ये अभी तीन चार हज़ार रुपये की डिमांड है अच्छी बैल की, ज़्यादा से ज़्यादा बिक्री जो हो रही है। छोटे की गए साल तो छोटा ही माल बिका पूरा, बड़ा माल नहीं बिक सका ज़्यादा, और इस साल भी शायद छोटा ही माल बिकेगा। और अभी ये जैसा बैल है हमारा, यह काफ़ी अच्छा है, तो ये अभी सात हज़ार रुपये रेंज रखे थे, लेकिन इसका डिमांड मार्केट में लोग इसका पाँच हज़ार के ऊपर नहीं दे वाले, तो इसको हमने साढ़े पाँच में बेच दिए। अब क्या करेंगे, रख के तो कोई फ़ायदा ही नहीं, मेहनत से जब छः महीने लगे इसको बनाने को, तो इस वजह से उसको अभी रखने से अच्छा तो बेचना ही है, क्योंकि अभी लॉकडाउन में लोगों के पास भी पैसा नहीं है और सब डिमांड बहुत बड़ी है और थोड़ा सा प्रॉब्लम भी चल रही है।
पोला टूटने के बाद बच्चे अपने छोटे छोटे नंदी लेकर आसपास के घर घर में जाते हैं। बच्चों ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। जो लोग नया नंदी नहीं खरीद रहे, वे अपने पुराने नंदी को निकालकर उसकी साफ सफाई के साथ रंग रोगन में लगे हुए हैं। कई स्थानों पर नंदी को पेंट करते हुए लोग देखे जा रहे हैं। किसानों द्वारा पोले पर बैल सजाने के लिए तैयारियां शुरू हो चुकी है। इस बार बैल सजाने वाली सामग्री में भी बीस से तीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। पोला एक ऐसा त्योहार है जिसमें किसान बैल की पूजा करता है। बैलों को सजाने के लिए उपयोग होने वाली सामग्री में चौरंग, मठाड़ी, कासरा, खोटर, बाला, येसन और मोरकी महंगे होने के बाद भी किसानों द्वारा इसकी खरीदी की जा रही है। पारंपरिक रूप से बैल किसान का सबसे बड़ा सहयोगी है। कैमरा पर्सन माइकल रामपुरे के साथ दिशा हटवार की रिपोर्ट।